की Online Classes में आपका स्वागत है। सुस्वागतम, वंदे मातरम। पिछली कक्षा में हमने हिंदी में स्वर संधि के बारे में अध्ययन किया था, उसके पांच भेद थे, उसके बारे में हमने जाना था। आज हम व्यंजन संधि है उसके बारे में पढ़ेंगे। व्यंजन संधि के क्या-क्या नियम हैं, कैसे संधि की जाती है, उसके बारे में क्रमशः नियम वो हम देखेंगे। तो अब आपके व्यंजन संधि, इसकी परिभाषा कि व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे वाक प्लस ईस तो वागीस, तो क है और सामने एक तरफ ई है, तो इस तरह से गी के अंदर वो बदल गया, मतलब क है वो तीसरे वर्ण में बदल गया। फिर है सत प्लस जन तो सज्जन, तो सत प्लस जन हो गया। वैसे ही है उत प्लस आर तो उद्धार, तो त और ह जुड़कर द नीचे ध बन गया। तो व्यंजन का शुद्ध रूप है वो हल वाला रूप, यानी कि जो अर्ध व्यंजन होता है वही इसका शुद्ध रूप होता है। अब है व्यंजन संधि के नियम। पहला नियम है कि वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन होना, यह है पहला नियम। किसी भी वर्ग के पहले वर्ण, यानी कि वर्ग यानी होता है जैसे क से ड़ तक, च से ण तक, ट से ण तक, त से न तक और प से म तक। तो इस तरह से ये पांच वर्ग हैं। तो इन्हीं के बारे में यहाँ बताया गया है कि क, च, ट, त, प, इनका मेल किसी स्वर अथवा अंतःस्थ व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन होते हैं य, र, ल और व, इनके किसी भी वर्ण से होने पर वर्ग का पहला अक्षर अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाएगा या परिवर्तित होगा। जैसे क है तो ग हो जाएगा, च है तो ज हो जाएगा, ट है तो ड हो जाएगा, त है तो द हो जाएगा और प है तो ब में बदल जाएगा। जैसे उदाहरण है नीचे, क का ग होना कैसे कि दिक प्लस गज तो दिग्गज हो गया, बल्कि क वो ग में बदल गया आधे ग में। दिक प्लस अंत तो दिगंत, दिक प्लस विजय दिग्विजय, वाक प्लस ईस तो वागीस। अब है च का ज में कैसे बदलते हैं तो अच प्लस अंत तो अजंत, अच प्लस आदि तो अजादि। फिर है ट का ड में बदलना कि सट प्लस आनंद तो सडानंद, सट प्लस रिपु तो षड रिपु। अब है त का द होना, भगवत प्लस भजन तो भगवत भजन, उत प्लस योग तो उद्योग, सत प्लस भावना तो सद्भावना, सत प्लस गुण तो सद्गुण।
अब है प का ब होना, अप प्लस ज तो अब्ज, अप प्लस धी तो अब्धि, सुप प्लस अंत तो सुबंत। अब है दूसरा नियम, वर्ग के पहले वर्ण का पांचवें वर्ण में बदल जाना। यदि किसी वर्ग के पहले वर्ण वही क, च, ट, त और प, इनका मेल किसी अनुनासिक वर्ण से हो यानी कि अंतिम वर्ण से हो, तो इसके स्थान पर उसी वर्ग का जो पांचवा वर्ण जैसे ड़, ण, ण, न और म हो जाएगा। जैसे एक उदाहरण है, क का अंग होना तो वाक प्लस मय तो वांगमय हो जाएगा। ट का जो ण होना, सट प्लस मुख तो षणमुख हो गया। वैसे ही त का न होना तो उत प्लस मत तो उन्मत्त, तत् प्लस मय तो तन्मय, चित प्लस मय तो चिन्मय, जगत प्लस नाथ तो जगन्नाथ। अब है आपके अगला नियम तीसरा कि च संबंधी नियम। किसी भी ह्रस्व स्वर या आ का मेल च से होने पर च से पहले आधा च है वो जुड़ जाएगा। जैसे स्व प्लस चन तो स्वच्छंद, परि प्लस चेद तो परिच्छेद, अनु प्लस चेद अनुच्छेद, वी प्लस चेद विच्छेद। अब है आपके चौथा नियम त संबंधी नियम। इसमें भी आपके अलग अलग भेद हैं तो आप देख सकते हैं। कुल च प्रकार के नियम इसमें आएंगे। तो पहला है त के बाद यदि ल हो तो त है वो ल में बदल जाएगा। जैसे उत प्लस लास तो उल्लास, तत् प्लस लीन तल्लीन, उत प्लस लेख तो उल्लेख। अब है दूसरा कि त के बाद यदि ज या झ हो तो त है वो ज में बदल जाता है। जैसे सत प्लस जन तो सज्जन, जगत प्लस जननी तो जगत जननी, विपत प्लस जाल तो विपत जाल, उत प्लस जल तो उज्जवल। फिर आपके उत प्लस झटिका तो उज्झटिका, ठीक है। फिर आपके तीसरा कि त के बाद यदि ट या ड हो तो त वो ड में बदल जाएगा। जैसे वृहत प्लस टीका तो वृहत टीका, उत प्लस डयन तो उड्डयन। अब चौथा नियम है त के बाद यदि स हो तो त का च और स का च वो हो जाता है। जैसे उत प्लस श्वास तो उच्छ्वास, सत प्लस शास्त्र तो सच्चास्त्र।
अब है पांचवा नियम कि त के बाद यदि छ और च हो तो त का च हो जाता है। जैसे उत प्लस चारण तो उच्चारण, उत प्लस चरित उच्चरित, जगत प्लस छाया तो जगत छाया, सत प्लस चरित्र तो सच्चरित्र। और छठा अंतिम नियम इसका है कि त के बाद यदि ह हो तो त के स्थान पर द और ह के स्थान पर ध हो जाता है। जैसे तत् प्लस हित तद्धित, तत् प्लस हार, जैसे उत प्लस हार तो उद्धार, उत प्लस हत तो उद्धत और उत प्लस हृत तो उद्धृत। तो इस तरह से ये सारे थे आपके त संबंधी नियम, जो चौथा नियम था। अब है पांचवा न संबंधी नियम। यदि री र स के बाद न व्यंजन आता है तो न का ण हो जाता है। जैसे परि प्लस नाम तो परिणाम हो जाएगा, प्र प्लस मान तो प्रमाण हो जाएगा, राम प्लस अयन तो रामायण और भूष प्लस अन तो भूषण हो जाएगा, भूषण यानी आभूषण या गहने। अब है आपके म संबंधी नियम, छठा नियम। इसमें आपके तीन दिए हुए हैं। पहला है म का मेल क से म तक के किसी भी व्यंजन वर्ग से होने पर म उसी वर्ग के पंचमाक्षर यानी कि अनुस्वार में बदल जाता है। जैसे सम प्लस गति तो संगति, समगति कहेंगे। फिर है यहाँ न नहीं होगा, म ही कह, म ही बोला जाएगा। सम प्लस चय तो समचय, हम संचय कहते हैं, वो गलत है। परम प्लस तू तो परंतु, तो यहाँ पर न की ध्वनि हम बोलते हैं जबकि परम तू होता है, मतलब म ही होगा। सम प्लस पूर्ण तो संपूर्ण, यहाँ हम सही बोलते हैं, बाकी वालों में सब में हम न बोलते हैं जबकि होता म है। अब है दूसरा नियम, म का मेल यदि य र ल व या श स स से हो तो म वो सदैव अनुस्वारी होता है। जैसे सम प्लस योग तो संयोग, सम प्लस रक्षक तो संरक्षक, सम प्लस लाभ तो समलाभ, सम प्लस विधान तो संविधान, संविधान यहाँ भी म ही है न नहीं है। सम प्लस सय तो संशय, संशय, ये सही है। सम प्लस सार तो संसार नहीं है, संसार है, लेकिन हम बोलते संसार है न। अब है तीसरा नियम, म के बाद म आने पर कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे सम प्लस मान तो सम्मान, सम प्लस मति तो सम्मति। लेकिन आजकल हम सुविधा के के लिए कह रहे हैं कि पंचमाक्षर के स्थान पर प्राय अनुस्वार की, अनुस्वार का प्रयोग होता है, क्योंकि हम उसको वो मान लेते हैं, बल्कि बिंदी ही लगाते हैं। अब है सातवां नियम और अंतिम नियम, स संबंधी नियम कि स से पहले अ और आ से भिन्न स्वर हो तो स का श हो जाता है। जैसे वी प्लस सम तो विषम, वी प्लस साद तो विषाद, और फिर है सु प्लस समा तो सुषमा।
ठीक है, इस प्रकार से ये थे आपके व्यंजन संबंधी नियम। अगली कक्षा में हम विसर्ग संधि के बारे में अध्ययन करेंगे। नमस्कार।